तीन सेयर ने स्प्लिट का एनॉंस्मेंट किया है इनका रेशियो क्या रहने वाला है और एक्सडेट क्या रहने वाला इसके उपर बात करेंगे पहला share 20 share याद यह आपके पास हैं तो 100 share हो जाएगा दूसरा share की बात करें 10 share हैं उसमें भी आपको 100 share हो जाएगा तीसरे share में अगर 10 share हैं तो 50 share हो जाएगा पहले share की बात करें तो इसका fundamental काफी strong नजरा आ रहा है हम बात कर रहे हैं टाल ब्रोज आटो मोटिब कमपोनेंट्स 2023 तक प्रमोटर की हिस्सेदारी देखें तो 58.42 परसंट तक इसकी प्रमोटर की हिस्सेदारी है वहीं आम निवसक की हिस्सेदारी 41.56 परसंट की दोस्तों आटो कमपोनेंट्स शेद की या कमपनी में 52.2 की हाई की रूप में देखें तो 1163 रुपए को टच किया था वहीं पर 52.2 की रूप में देखें तो 379 रुपए इसका 52.2 की रूप में रहा था वहीं पर विदेशी निवसक हिस्सेदारी देखें तो 0.04 परसंट तक विदेशी निवसक है इस सेयर का भी फंडमेंटल काफी स्ट्रॉंग नजार आ रहा है काफी वेतरी नजार आ रहा है मार्केट केप 1620 करोंट पी रेसियो 28.08 डेप टुकुटी देखें तो 0.27 वही फेस बैलू इसका 10 है दोस्तों इस कंपनी ने इस्टू की स्प्रिट का अनॉंस्मेंट किया है दस सक्टू बर 2023 इसका एक्सडेट रहने वाला है एक अनुपादे 10 के रेसियो में आ इस्टू की स्प्रिट का अनॉंस्मेंट किया है मतलब 10 सेयर के बदले आपके 100 सेयर हो जाएंगे तीसरी जिस कंपनी के हम बात कर रहे हैं तीसरी कंपनी गुजरात थेमिस बायो सिंग 2023 तक प्रमोटर के हिस्सेदारी 74.99% पर्मोटर काफी बेहतरिन इसमें इससेदारी बनाए हुए है वही 24% के ऊपर आम निवसक के हिस्सेदारी मिचूवल फंड 0.02% वही मार्केट कैप देखें तो 1449 इसका मार्केट कैप पी रिजियो देखें तो 25.33 डिप टू कुटी जीरो मतलब कार जमुक्त कंपनी यहां है आप पांच इसको अफेज बैलू है दोस्तों इस सेयर ने इस्टोक स्प्लिट का अनौन्समेंट किया है जो एक अउन पते 5 के रिजियो में रहने वाला है 10 अक्टूबर 2013 एक्स डेट के रूप में इसको देखा जा रहा है अपना ध्यन मनन करके आप किसी भी सेयर में निवेज कर सकते हो फंडामेंटल काफी स्टांग नजरा रहा है इस्टोक स्प्लिट का यदि आप फायदा उठाना चाहते हो तो आप जरूर इसमें निवेज आप ध्यन मनन करके कर सकते हो मारकेट जूडियो से तमाम जानकारियों से अपडेट रहने के लिए वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद